CCB ने ये पूरे इंवेस्टिकेशन का मामला सामने रखते ही वे प्रस्कु एक रिपोर्ट दिया था उसमें किंग पिन संपत राज को बदाया था आज एन्ने ये के चार्षीट में संपत राज का दूर दूर तक नाम नहीं है कौन था संपत राज जो एक पब्लिक रिप्रेजेंटीटी के घर को आग लगाने के लिए साजी स्रचाया हुआ एक शक्त था उसको आप चार्षीट से बाहर रखते हैं तो क्या मेसेज जा रहा है तो वहाँ पर क्लियर जाहिर होता है इसमें हमें फसाने की कोशिश करिया रही है और सबसे पहले ये पूरे अमामले का स्टार्ट करने वाला नवीन था नवीन के ओपर कोई ये उप्या नहीं लगता तो ये उप्या सिर्ख एक खास कम्यूटी के लिए रिजक्त क्या एक खास पार्टी के लिए रिजक्त बनाइब कानोन है क्या ये ये प्सांब है ये डिस्क्रिमिनेशन है इसके खिलाब पूरे लोगो इक जृट्ँटों के आबाद उठाना पड़ेगा आज SDPI का मामला है कर तुम्हारे घर में भी आएगा दूसरी चीज, SDPI के कारे करता बोल के जिसे पैरस को आपको ये वन बोल के प्रेम कर रहे हैं वो SDPI से दूर दूर तक कोई नाता नहीं है वो आम आदमी पार्टी का और कांग्रेस का कारे करता है कुछ भी हो, वो SDPI के हो, या कांग्रेस के हो, JDS के हो जितने भी मासूमों को इसमें फिक्स किया गया है उन सारों की रहाई के लिए SDPI काम करी अब जाहिए से वात है केजे हली और डीजे हली में बैंगलूर में जो हुआ उसमें सबसे ज्यादा जो नाम लिया गया है चार्शिट में यानि इसको जो साज़िश बनाए जाने का जो प्रोपगंडा किया गया है वो जो है SDPI पर लगाया गया है और SDPI इस वात प्रेस कांफरेंस मुनाकिद करके साफ तर पर कह रही है कि इस सब का सब एक जगे जहां पर इसकी तहकी कोई और तन्जीम कर रही थी अचानक मरकस से यह ना यह आती है और पूरी प्रेप्लाइन के साथ आती है और SDPI को उसमें खीच लेती है उसके कारकुनान पर मंगरत इल्जामात लगा करके शार्शिट में उसमें नामदर्ज किया जाता है इन तमाम चीज़ों को दलाइल के साथ प्रेस कौनफरेंस मुनाकिद करते हुए SDPI के बहुत सारे जिम्मेदारान ने इन इल्जामात को मुस्तरत करनी की कोशिश की है और हकीकत को बयां करनी की कोशिश की है मानिगारों के सामने आए देखते हैं कि SDPI के लिडरान क्या कहना जाए जो इंफरमेशन मिला है वो इंफरमेशन के मुताबिक SDPI के दस्या बारा कारे करता है और दुसरे ये नई के रिपोर्ट में यह है 40 या 50 SDPI के बता रहे हैं वो फिरोस पाशा के जैसे हो सकते हैं अभी चक्कर ना है उसको पुरा चार्शित थरोली स्टेडी करने के बाद वो वजाहत हो जाएगा कुछ भी हो SDPI के हो या कांग्रेस के हो JDS के हो जितने भी मासूमों को इसमें फिक्स किये गया है उनसारों की रिहाई के लिए SDPI काम करीगे एक इंसिडेंट हो था हो साफ सरी के से आप चार्शित को देखे पड़ेंगे उठाएंगे तो जाहिर हो जाएगा जब CCB ने ये पूरे इन्वेस्टिकेशन का मामला सामने रखते ही वे प्रसकू एक रिपोर्ट दिया था उसमें किंग पिन संपत राज को बताया था आज एन्वे के चार्शित में संपत राज का दूर दूर तक नाम नहीं है तो ये एक क्लियर कांस्फिरेसी हो गई न कौन था संपत राज जो एक पब्लिक रिप्रेजन्टिट्विट के घर को आग लगाने के लिए साजिश रचाया हुआ एक शक्स था उसको आप चार्शित से बाहर रखते हैं तो क्या मेसेज जा रहा है इसमें दूसरी चीज SDPI के कारे करता बोलके जिसे फैरोस को आप ये वन बोलके फ्रेम कर रहे हैं वो SDPI से दूर दूर तक कोई नाता नहीं है वो आमाद्मी पार्टी का और कांग्रेस का कारे करता है तो वहाँ पर क्लियर जाहिर होता है इसमें हमें फसाने की कोशिश करिया रही है और सबसे पहले ये पूरे मामले का स्टार्ट करने वाला नवीन था नवीन के ओपर कोई UAPI नहीं लगता अभी करनाटक में ये पैंडमिक की दौरान तकरीबं 6 महिने में 124 आनलेन केसस को SDPI दर्ज की है ऐसे ही खौम के ओपर तबलीगी करोना इस तरीके से मुसल्मानों के ओपर टार्गेट करकर पोश्ट किये थे एक भी UAPI उसके ओपर नहीं लगा तो UAPI सिर्फ एक खास कम्यूनिटी के लिए रिजर है क्या एक खास पार्टी के लिए रिजर हुआ बना हुआ कानून है क्या तो ये ना इंसाफी है ये डिस्क्रिमिनेशन है इसके खिलाब पूरे लोग एक जुट होके आवाज उठाना पड़ेगा आज SDPI का मामला है कल तुमारे घर में भी आएगा अभी हमारे पास एकी आप्शन बचा हुआ है कोर्ट के डाइरे में रहते हुए ये हमारे उपर जो पेक चार्जस लगाए हैं इसको हम चालेंज करकर इसके खिलाब हम खानूनी लड़ाई लड़ना है तो हमारे अड़्वेकेट इसके उपर काम कर रहे हैं चार्चीट कूश टेड़ी कर रहे हैं और ये चार्जस के खिलाब हम कानूनी लड़ाई लड़ेंगे आखिर में जीत सचाई की होगी हार ये फिच्टाई टाखतों की होगी हमें एतिमाद है हमें ऐसे पेक चार्जस लगाने के जरिये से हमारे रास्ते से हटाने की जो फिस्ता ही ताफ़तों की साजिश है ये कामयाब होने वाले नहीं है